आज से लगभग 400 साल पहले एक विदेशी कंपणी भारत में व्यापार करने के लिए आई थी। उस कंपणी का नाम था East India Company। ये कंपणी इंग्लेंड की थी और इंग्लेंड की राजा ने भारत में व्यापार करने के लिए इस कंपणी को चारटर लिया था। तो इंग्लेंड की राजा से चार्टर लेकर East India Company भरत में व्यापार करने के लिए आई, उस समय इस तेश में मुगल समराट औरंगजेब का साशन चला करता था, इस कमपणी के अधिकारियों ने अपना सबसे पहला व्यापारिक केंदर बनाने के लिए सूरत में कुछ जमीन ली थी, मुगल समराट औरंगजेब ने सूरत में कुछ जमीन जागीर में देकर East India Company का सबसे पहला व्यापारिक केंदर खुलवा दिया, किसी को यह अंदाजा नहीं था, कि जिस East India Company ने सूरत में अपना व्यापारिक केंदर खुला है, व्यापार के बहाने, उद्योग के वहाने इस देश में कदम रखा है, वही East India Company एक दिन सारे देश को गुलाम बनाईगी, सूरत में East India Company का व्यापारिक केंदर खुला, उसका व्यापार शुरू हुआ, व्यापार बढ़ते बढ़ते सारे सूरत में फैला, तो पहले East India Company ने सूरत के बाजार पर कबजा किया, और सूरत के बाजार पर कबजा करने के बाद एक दिन East India Company ने पूरे सूरत पर ही कबजा कर लिया, जिस तरह से East India Company ने सूरत पर कबजा किया, ठीक उसी तरी के से East India Company ने हिंदुस्तान के भारत के तमाम बड़े बड़े शहरों में अपने व्यापारिक केंदर खोले और उन वही काम कलकत्ता में किया, वही काम दिल्ली में किया, वही काम आगरा में किया, वही काम हिंदुस्तान के तमाम शहरों में किया, धीरे धीरे सारे देश में East India Company के व्यापारिक केंदर खोले और जिन जिन शहरों में, जिन जिन इस्थानों पर East India Company के व्यापारिक केंदर खो बहाने सामराज इस देश में बनने लगा। 1750 तक इस्टंडिया कमपणी की इस्थती ध्यापार के बहाने इस देश में अपना सामराज इस्थापित करने की थी। और 1757 के प्लासी के युद्ध के बाद तो इस्टंडिया कमपणी ने ऐसा मान लिया और घोषित भी किया कि अब सारे देश पर करीब करीब उनका कबजा हो गया। 1757 से 1815 के बीच में इस्थ्टंडिया कमपणी ने इस देश की जम कर लूट की। इस्ट इंडिया कमपनी गोशित रूप से आई थी व्यापार करने के लिए लेकिन सच्चा ही ये है कि इस्ट इंडिया कमपनी आई थी भारत की संपत्ती की लूट करने के लिए क्योंकि सारी दुनिया जानती है इतिहास में इस बात के प्रमान है कि सत्रवी शताबदी की शुरुआत तक भारत दुनिया का सबसे बड़ा व्यापारी को रौद्यों के केंदर रहा सत्रवी शताबदी की सुरुआत तक ये देश दुनिया में सबसे ज़्यादा सामान बेचने वाला देश था दुनिया में सबसे ज़्यादा निर्याद करने वाला देश था इस देश में संपत्ती बहुत थी इस देश में पैसा बहुत था इस देश में पूंजी बहुत थी ये बात अंग्रेजों को मालुम थी तो इस्ट इंडिया कंपनी के बहाने से अंग्रेज इस देश में व्यापार करने के लिए नहीं आये थे बलकि इस्ट इंडिया कमपनी के बहाने वो इस देश की संपत्ती को लूटने के लिए आये थे तो East India Company के व्यापारी केंद्र के खोलने के पीछे अंग्रेजों की मन्शा यही थी कि दीरे दीरे सारे देश की संपत्ती पर कबजा करना और वो उन्होंने किया तमाम जगे के छोटे छोटे राजा माहराजाओं पर अपनी दोस्ती का बहाना अपने समझोते के बहाने से वहाँ कबजा किया उनकी संपत्ती अंग्रेजों के पास गई तमाम दूसरे छेत्रों में अंग्रेजों ने जहां पर समझोते नहीं हो सकते थे जहां पर इस्थानी व्यवस्थाएं बहुत मजबूत थी इस्थानिय लोग बहुत मजबूत थे वहाँ पर अंग्रेजों ने उनको दंड देकर उनको प्रतारित करके उनको मार कर उनको पीठ कर अपनी व्यवस्था में लाने का काम किया अपने कानून तथाकतित कानून के द्वारा लोगों को प्रतारित करके वहां की संपत्ती लूटने का काम किया तो इस्ट इंडिया कंपणी ने डेल सो वर्ष में सत्रवी शताबधी के शुरुवात से लेकर 1757-1760 के आसपास तक सारी देश में व्यापारिक केंदर खोल कर कबजा किया और उसके बाद इस देश की एक नियमित लूट शुरू की इस्ट इंडिया कंपणी जब इस देश में आई थी तो मात्र 50,000 पॉंड का संपत्ती लेकर पूंजी लेकर इस देश में वो घुसी थी 50,000 पॉंड की संपत्ती से इस देश में व्यापार शुरू करने वाली इस्ट इंडिया कंपणी ने 1757 से लेकर 1815 के बीच में हिंदुस्तान से लगभग 1500 करूल रुपई की पूजी इंगलेंट भेजी मनिपलासी के युद्ध से वाटरलू के बीच में वाटरलू का जो युद्ध हुआ उस 1757 से 1815 के समय के बीच में इस देश की 1500 करूल रुपई की फूजी इंगलेंट पहुच गई इस्ट इंडिया कंपणी की लूट के बहाने और बाद में ओसतन जो हिसाब लगता है बैठता है वो ये है कि हर वर्ष लगभग 50 से 60 करूल रुपई की समपत्ती हिंदुस्तान से भारत से इंगलेंट जाने लगी इस्ट इंडिया कंपणी ने ये सारा जो इस देश में किया वो सब खुले व्यापार की नीती के तहट मुक्त व्यापार की नीती के तहट किया इस देश को लूटने के लिए इस्ट इंडिया कंपणी और उसकी सरकार ने तरह तरह के कानून बनाए अंग्रेजी सरकार इंग्लेंड में तरह तरह के कानून बनाती थी और उन कानूनों के तहती इस्ट इंडिया कंपणी को लूट के नहीं नहीं तरीके मिलते थी जैसे उधारण के लिए 1813 में ब्रिटिश पार्लेमेंट ने ब्रिटेन की संसद ने इंग्लेंड की संसद ने अंग्रेजों की संसद ने एक चार्टर और फ्री ट्रेड पारित किया इस्ट इंडिया कंपणी को हर 20-20 साल में चार्टर दिये जाते थे तो ऐसे ही 20-20 साल के चार्टरों के मिलने से इस्ट इंडिया कंपणी इस देश में अपने लूट को अपने सामराज को पुख्ता करती थी मजबूत करती थी ऐसा ही एक चार्टर 1813 में इस्ट इंडिया कंपनी को दिया इंग्लेंड की पार्लेमेंट की तरफ से और 1813 का जो चार्टर इस्ट इंडिया कंपनी को मिला वो सारा का सारे चार्टर फ्री ट्रेड के नाम पर था, मुक्त व्यापार के नाम पर था उस 1813 के चार्टर से इस्ट इंडिया कंपणी को इस देश में तमाम तरह की सुविधाएं, तमाम तरह के नए अधिकार मिल गए और उन सारी सुविधाओं और अधिकारों को इस्ट इंडिया कंपणी ने इस देश को और ज़्यादा लूटने में इस्थेमाल किया तो 1757 से 1815 तक की जो लूट है उससे कई गुना ज़ादा लूट फिर 1813 के बाद इस देश में शुरू होई और उस लूट का नतीजा ये था कि जो देश सत्रवी शताबदी के शुरुआत तक दुनिया में सबसे ज़ादा निरयात करने वाला देश था बहुत संपत्ती वाला देश था बहुत संपण देश था बहुत सम्रध देश था वो देश 1890 तक आते आते एक भिकारी देश बदल गया 1813 में जो चार्टर मिला था इस्ट इंडिया कमपनी को उस चार्टर के परिणाम ये हुए कि इस देश के अच्छे वस्त रुद्योग को इस्ट इंडिया कमपनी के अधिकारियों ने खत्म कर दिया, समाप्त कर दिया इस देश की तमाम दूसरी व्यापारिक संस्थाओं को इस्ट इंडिया कमपनी ने रौन दिया इस देश के तमाम दूसरे वस्त रुद्योग के अलावा जो दूसरे बहुत संपन्न रुद्योग थे उनको भी खूब जम कर इस देश में उन्होंने तोड़ा इस देश की पूरी व्यापारिक और अध्योगिक व्यवस्था को अंग्रेजों ने अपने हिसाब से तोड़ दिया, अपने हिसाब से व्यवस्थित किया, उसको रिकंस्ट्रॉक्ट कर दिया, सारे देश की अर्थ व्यवस्था को बदल के रख दिया, अपने निजी स्वार् का पैसा जब इंग्लेंड पहुंचा लंदन पहुंचा अंग्रेजों के पास पहुंचा तो उसी पैसे से कहा जाता है कि इंग्लेंड में ओद्यों के क्रांती की बहुत सारे इतिहासकार इस बात को मानते हैं कि अगर भारतवर्श की लूट ना हुई होती अंग्रेजों ने इस देश में संपत्ती ले जाने के लिए और ये सही बात है कि 14-15 शताबदीतक इंग्लेंड दुनिया में बहुत संपन देश नहीं माना जाता था बहुत गरीब देश था, बहुत पैसा नहीं था, कुछ खास नहीं था उनके पास तो वो सारी की सारी संपत्ती जो हिंदोस्तान से भारत वर्ष से इंग्लेंड गई उसी संपत्ती ने इंग्लेंड को समरद्शाली बनाया, उसी संपत्ती से इंग्लेंड में संपन्नता बढ़ रही थी तो भारत के गरीब होने की और इंग्लेंड के संपन्न होने की कहानी को अंजाम देने का काम इस्ट इंडिया कंपनी ने किया भारत को गरीब बनाने का काम इंग्लेंड को अमीर बनाने का काम East India Company के द्वारा किया गया और ये सारा का सारा देश के लोगों को धोके में रखकर मुक्त व्यापार के नाम पर इस देश के साथ इतना बड़ा धोका हुआ किसी तरह इस देश में जब लोगों को समझ में आने लगा कि East India Company इस देश में व्यापार के बहाने लोट रही है इस देश को गुलाम बना रही है और 1858 में तो अंग्रेजों की बाकाइदा सरकार यहां चलने लगी थी इस देश में 1857 तक इस देश में East India Company का साशन चलता था फिर 1858 से इस देश में East India Company का साशन बदल कर सीदे अंग्रेजों का साशन इस देश में इस थापित हो गया तब इस देश के लोगों को अंदाजा लगने लगा कि यह अंग्रेज इस देश में व्यापार करने नहीं आए है East India Company व्यापार करने नहीं आई है इस देश को लूटने के लिए आई है और उस लूट के खिलाफ इस देश के लोग संगठित होने लगे उनमें चेतना आने लगी जब देश के लोगों में चेतना आई अंग्रेजों के खिलाफ लोग संगठित हुए तो इस देश में एक बहुत बड़ा स्वाधिनता संग्राम शुरू हुआ 1857 में उसकी शुरूआत हुई हाला कि ये स्वाधिनता संग्राम छिटपुट तरीके से सारे देश में उसके पहले भी चलता रहा जहां जहां लोगों की शक्ती थी छमता थी लोग लड़ते थे और जहां संभव होता था वहां अंग्रेजों को पीट भी लेते थे अंग्रेजों को मार भी लेते थे लेकिन 1857 से सारे देश में अंग्रेजों के खिलाफ बगावत की एक आवाज शुरू हो गए और उस बगावत के बढ़ते बढ़ते कदम 1890 तक और मजबूत हुए बीसवी शताबदी के शुरूआत में बाकाइदा इस देश में स्वदेशी आंदोलन चला 1905 में अंग्रेजों ने बंगाल का विभाजन किया लौड करजन ने बंगाल का विभाजन किया उसके विरोध में सारे देश में स्वदेशी का अंदोलन चला और उस स्वदेशी के आंदोलन की ताकत इतनी जादा थी कि 1911 में आकर अंग्रेजी सरकार को बंगाल का विभाजन वापस लेना पड़ा इतिहास में ऐसी बहुत कम घटनाएं हैं जो घटना 1911 में इस देश में घटित हुई कि पहले बंगाल का विभाजन किया और उसके बाद बंगाल का विभाजन वापस हुआ इसी स्वदेशी आंदोलन ने सारे देश के लोगों को एक सूत्र में बाधने का काम किया इस देश के महान नेताओं ने लोकमान तिलक, गोपाल कृष्न गोखले, महत्मा गांधी और महत्मा गांधी के पहले दयानन सरस्वती, दयानन सरस्वती की श्रेनी के और दूसरे तमाम महान विभूतियां इस देश में जब लगी करती रही, 1947 में ये देश आजाद हुआ एक लंबी लड़ाई के बार, 90 साल की लड़ाई 1857 से इस देश में लगातार लड़ी गई, उसके पहले भी लड़ाई चलती रही, लेकिन 1857 से इस देश का समय तो बहुत महत्वण रहा इस देश के आज़ादी के इतिहास में, 1947 में हम आजाद हुए एक इस्ट इंडिया कमपनी की गुलामी से, अंग्रेजों की गुलामी से, लेकिन आज बहुत दुख है और दुर्भाग्य है हम सब का, कि आजादी के 50 साल बीतने के बाद फिर से इस देश में, हजारों विदेशी कमपनिया आ गई, पहले एक इस दे विदेशी कमपनिया इस देश में आ गई है लूटने के लिए, सन 1991 के बाद से एक नया नारा इस देश में दिया गया है, उदारी करण का, ग्लोबलाइजेशन का, लिबरलाइजेशन का, इस उदारी करण और ग्लोबलाइजेशन, लिबरलाइजेशन के बाद तो विदेश 1991 से 1996 के बीच में आ चुकी है हजारों हजार विदेशी कमपनियों के साथ समझोते हो रहे है इस देश में ऐसा लगता है कि सारा का सारा राजने तिकतंत्र विदेशी कमपनियों के लिए पलक पांवडे बिचा कर काम कर रहा है कोई भी व्यक्ति इस देश में प्रधान मंतरी बनता है, वित्य मंतरी बनता है, किसी प्रदेश का मुक्य मंतरी बनता है, तो सबसे पहला काम वो ये करता है विदेशी कमपनियों को बुलाने के लिए, या तो विदेश जाता है, या तो हिंदुस्तान में ही बयान देकर, भा इस्तरवी शताब्दी के शुरुवात मैं औरंग जेव से हुई थी कि उसने ईस्त इंडिया कमपनी को व्यापार करने के लिए इस देश में जगे दी वही गलतिया आज फिर धोराई जा रही हैं कि ईस्त इंडिया कमपनियों को जा धाकत वर दूसरी विदेशी के समर्थक लोग है वो कुछ तरक देते हैं himself ौक चपक्नियां Decis when ए तो यह उत्च वंपनिया उइगी तो इस देश में ऊच्छlaughs नहीं कि आएगी उसके साथसाथे इस धेश में法 क्वालिटि के सामान मिलें विदेशी और यह तंकिया र्या आएगी तो आई अक्षी तक्नीक ही आएगी तो अच्छे क्वालिटी के सामान मिलेंगे. तीसरा तर किए दियाown कारणगा जाता है, जब विदेशी कंपनी आएगी तो इस देश में रोजगार बढ़ेगा, जा दिया हाँ चौनकी विदेश कंपनी भी लेके आती है कि उसके खालगा तक्वा इसलएब दाधी से बढ़ जायेगा। न चारों तोगों को देखना चाहिए। ये बातें पता चलती हैं कि विदेशी कमपनिया या विदेशी कमपनियों को जिन तरकों के लिए बुलाया जाता है वो उससे बहुत दूर है। अभी हाल में उधारण के लिए पारलेमेंट में संसद में एक सवाल पूछा गया कि विदेशी कमपनियों के माध्यम से पिछले 5-6 वर्षों में कितनी पूजी आई है इस देश में जबसे उधारी कराण, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन की नीतियां हुई हैं, वि तो भारे सरकार के मंत्री के दिये हुए जबाद के आधार पर जो आँकड़ा मिला वो ये था, कि जुलाई 1991 से लेकर नवंबर 1996 तक इस देश में विदेशी कमपनियों के माध्यम से 92,556 करोड रुपए के विदेशी पूजी निवेश के प्रस्ताव सुईक्रत किये गए मतलब कि जितनी पूजी के विदेशी पूजी निवेश के प्रस्ताव पारित हुए है, क्या वो सारी की सारी पूजी इस देश में आ गई है, तो जवाब उसका मिलता है नहीं, हमेशा ये होता है कि जितने प्रस्ताव पारित होते हैं, सुईक्रत होते हैं, भारस सरकार जि बहुत कम होती है तो भारत सरकार के ही आकणों के अनुसार जुलाई उनीस सो क्यानवे से जुलाई उनीस सो च्यानवे तक 92,556 करूल रुपए के विदेशी पूंजी निवेश के प्रस्ताव सुईक्रत हुए लेकिन इनने से वास्तम में हमारे देश में जो विदेशी पूं तो इससे अंदाजा लगता है कि कितना बड़ा ढोल पीटा जाता है विदेशी पूंजी के लिए और वास्तम में आने वाली विदेशी पूंजी उससे बहुत कम होती है इसको ऐसे भी कहा जा सकता है कि जितने प्रस्ताव पारित होते हैं उसकी एक बटे पांच पूंजी ह वास्तम में इस तेश में आती है दूसरी सचाई एक और है कि ये जो 19,479 करोड रुपए की विदेशी पूंजी आई भी है विदेशी कमपनियों के प्रस्तावों के माध्यम से ये किस तरीके से आई है इस पूंजी का स्वरूत क्या है तो पता चलता है कि ये जो पूंजी है उसमें से अधिकांश पूंजी या ज्यादा पूंजी तो वित्तिय पूंजी है और वित्तिय पूंजी वो पूंजी होती है जो शेयर बजार में या सक्टा बजार में लगी होती है मने शेयर बजार और सक्टा बजार के माध्यम से जो पूंजी आती है वो वित्तिय तो भारत में आई हुई जितनी विदेशी पूंजी है उसमें से चुंकि अधिकांश पूंजी वित्तिय पूंजी है, सक्ता बाजार में लगी हुई पूंजी है, शेर बाजार में लगी हुई पूंजी है, इसलिए उस पूंजी से इस देश का कोई भला नहीं हो पाया है, प दूसरे देश में चली जाए जिन विदेशी कमपनियों ने सक्टा बजार में शेर बजार में पूजी लगाई है जिन विदेशी विद्टियस अंस्थानों ने इस देश के सक्टा बजार और शेर बजार में पूजी लगाई है अगर उनको लगे कि भारत से जादा अच्छा बाजार हौंग कॉंग का है या भारत से ज्यादा अच्छा बाजार चीन का है या भारत से ज्यादा अच्छा बाजार किसी दूसरे देश का है ताईवान का है या भारत से ज्यादा अच्छा बाजार उनको किसी और देश का लगने लगे तो ये सारी पूजी तुरंट जो है शानवर में हमारे देश के बाजार से निकल कर उन देशों के बाजार में चली जाएगी चूंकि ये पूंजी निवेशित नहीं है उत्पादन के लिए, रोजगार बढ़ाने के लिए इसलिए इस पूंजी का इस देश को कोई लाव नहीं मिलता है तो विदेशी पूंजी के छेत्र में, विदेशी पूंजी के रूप में इस तना बड़ा धोखा इस देश के साथ हो रहा सरकार के ही आंकणे ये सिद्ध करते हैं कि कोई विदेशी पूंजी आ नहीं रही है इसके उल्टे, जितनी विदेशी पूंजी आती है उससे कई गुना ज़्यादा पूंजी देश के बाहर चली जाती है सरकार की रिजर्बेंग के ही आंकणों के अनुसार सन 1981 से सन 1989 के बीच में भारत में कुल विदेशी पूंजी निवेश हुआ 11,453 करोड रूपए का जबकि इसी अवदी में माने सन 1981 से 1989 के बीच में जो पूंजी भारत से बाहर चली गई वो है 13,930 करोड रूपए का इसका माने है कि 11,453 करोड रूपए की पूंजी आई और 13,930 करोड रूपए की पूंजी डॉलर के रूप में इस देश से बाहर चली गई इसी तरह जुलाई 1991 से नवंबर 1996 के बीच में जो विदेशी पूंजी भारत में आई 19,499 करोड रूपए की है जबकि इसी दोर में लगबग 34,240 करोड रूपए की पूंजी डॉलर के रूप में भारत वर्षते बाहर चली गई जुलाई 1991 से नवंबर 1996 के बीच में जो प्रस्ताव सुईक्रत हुए उन प्रस्ताव की सुईक्रती का मातर 20 पूंजी आई लेकिन जो 20 पूंजी आई भी उस 20 पूंजी की वज़े से हिंदुस्तान से बाहर जाने वाली पूंजी उससे लगबग 2 गुनी है 240 करोल रुपए की पूंजी इस देश के बाहर चली गई तो विदेशी पूंजी के इतने बड़े धोके में इस देश को जो है विदेशी कमपनियों की लूट के लिए खोल दिया गया है दुनिया भर में भी यही स्थती है विदेशी कमपनिया दुनिया के जिन देशों में जाती है वहां बहुत कम पूझी लेकर जाती है और उन देशों से जितनी ले गयाने वाली पूझी है विदेशी कमपनियों द्वारा वो कई गुना जादा होती है हमारे देश में भी विदेशी कमपनियों के कुछ आकड़े उपलब्द है जो पूंजी लेकर आती है इस देश में और कितनी पूंजी ले जाती है सामानेति है, हर विदेशी कंपणी जितनी पुंजी लेकर आती है, उससे तीन गुना ज़्यादा पुंजी वो पहले ही वर्ष में कमा कर इस देश से ले जाती है. वास्तम में क्या होता है कि कोई भी विदेशी कंपनी जब इस देश में व्यापार करने के लिए आती है तो वाह जो initial paid up capital होता है शुरुआती दौर की जो पूझी होती है व्यापार शुरू करने के लिए जितनी पूझी वो लगाते हैं वो कुल पूझी का मातर 5 प्रतिशत ही होती है तो initial paid up capital शुरुआती दौर की जो चुपता वो उनकी कुल पूजी का 5 प्रतिशत ही होती है, बाकी की 95 प्रतिशत पूजी ये विदेशी कमपनिया हमारे देश से ही कमाती है, उठाती है, जैसे वो शेयर बाजार में अपने शेयर्स फ्लोट करती है, वो शेयर बाजार के माध्यम से अपने डिवेंचर्स फ्लोट करती है डिवेंचर्स उनके बाजार में बिखते हैं, शेयर्स उनके बाजार में बिखते हैं, हमारे ही देश के वित्तिय संस्थानों से करजा लेती हैं, हमारे ही सरकार के दूसरे विभागों से करज लेती हैं, तो अपने देश से लाने वाली पूझी उनकी मातर 5 प्रतिशत होती है तो अपनी लाई हुई पूजी का कई कई गुना मुनाफ़ा वो पहले ही वर्ष में कमाके ले जाती है कुछ कमपनियों के उधारन दिये जा सकते है बंबई के स्टॉक एक्षेंज मार्केट के जो आकड़े हैं उनके आधार पर ये कहा जा सकता है उधारन के लिए हिंदुस्तान लीवर नाम की एक कमपनी है जो हॉलेंड की है हमारे देश में सन 1933 में आई थी व्यापार करने के लिए तो जब ये कमपनी हमारे देश में व्यापार करने के लिए आई सन 1933 में उस समय इस company में मातर 24 लाख रुपई की पूझी लगाई है मने इस company का हमारे देश में initial paid up capital शुरुआती दोर की जो चुकता पूझी है वो मातर 24 लाख रुपई की है जबकि आज इस company में जो कमाई की है हमारे देश से जो मुनाफा कमाया है उसके आधार पर जो इस company की संपत्ती बनी है वो लगभग 563 करोड रुपई की है मने मातर 24 लाख रुपई से धंदा शुरू करने वाली हिंदुस्तान लीवर company के पास आज 563 करोड रुपई से ज़ादा की संपत्ती है और ये company प्रतिवर्ष 240 करोड रुपई का मुनाफा नेट प्रॉफिट के रूप में कमाती है पिछले साल 1995-1996 की जो balance sheet है इस company की जो annual report है उसके आधार पर इस company ने 240 करोड रुपई का नेट प्रॉफिट कमाया इससे अंदाजा लग सकता कि सन 1933 से ये company काम कर रही है इसका माने इस company को हिंदुस्तान में काम करते हुए भारत में काम करते हुए लगबग 65 वर्ष हो गए 65 वर्ष से ये company हमारे देश में मुनाफा कमा रही है और 65 वर्ष से जो मुनाफा ये कमा कर ले गई होगी वो 24 लाख रुपए का कई हजार गुना बैठेगा अगर ये हिसाब निकाला जाए क्योंकि इस company में 24 लाख रुपए से व्यापार शुरू किया आपने देश हॉलन्ड से ये 24 लाख रुपए की पूझी इस देश में ले कर आई थी और आज इसने 563 करोल रुपए की संपत्ती तो हमारे देश में बना ली है तो जो संपत्ती इस देश के बाहर चली गई होगी वो कितनी होगी ये इससे अंदाजा लगाया जा सकता है इसी तरह से अमरीका की एक company है कॉलगेट पामोलिव ये हमारे देश में सन 1937 से व्यापार कर रही है और सन 1937 में जब इस company ने हमारे देश में व्यापार की शुरू किया तब इसने एक लाख पचास हजार रुपए की पूंजी लगाई कॉलगेट पामोलिव की हमारे देश में initial paid up capital मात्र डेल लाख रुपए की है एक लाख पचास हजार रुपए की है और आज इस company के पास 187 करोड रुपए से ज़्यादा की संपत्ती है 1996 की इस company की वार्शिक रिपोर्ट के अनुसार इस company का एक साल का net profit एक साल का शुद्द लाव 77 करोड रुपए के आसपास है मने 12 लाख रुपए से व्यापार शुरू करने वाली company आज 77 करोड रुपए का मुनाफ़ा एक वर्ष में इस देश से कमा रही है और उनके पास 187 करोड की संपत्ती जमा हो चुकी है इसी तरह से बाटा इंडिया लिमिटेड एक company है यह company सन 1931 में भारत में व्यापार करने के लिए आई थी और 70 लाख रुपए से इस company ने व्यापार शुरू किया है 70 लाख रुपए से व्यापार शुरू करने वाली बाटा company की आज सारे देश में 115 करोल रुपए से जादा की संपत्ती है सीवागाएगी एक Swiss company है Swiss विदेशी company है Swiss multinational company है वो 1947 में इस देश में व्यापार करने के लिए आई और 1947 में व्यापार शुरू करने वाली इस सीवागाएगी company ने initial paid up capital के रूप में मात्र 48 लाक रुपए इस देश में लगाया है और 48 लाक रुपए से व्यापार शुरू करने वाली इस सीवागाएगी company के पास आज 176 करोल रुपए से जादा की भी संपत्ती है इस company का पिछले साल का मुनाफ़ा 1996 का मुनाफ़ा लगबग 23 करोल रुपए का है तो 48 लाक से व्यापार शुरू किया और 23 करोल रुपए प्रतिवर्श ये company मुनाफ़ा कमाती है ऐसी Johnson & Johnson एक अमरीका की company है 1957 से इस देश में व्यापार कर रही है 24 लाक रुपए की पूझी इस ने लगाई है और करोल रुपए की पूझी ये company इस देश में बाहर लिजा चुकी है करोल रुपए की संपत्ती इस company ने भी इस देश में बना रखी है ऐसी ये company है Hext ये जर्मनी की company है 1956 से इस देश में व्यापार कर रही है और 1956 में इस company ने 2 करोड 72 लाक रुपए का initial paid up capital लगाया है इस देश में शुरू आती पूझी लगाई है लेकिन आज इस company के पास 218 करोड रुपए की संपत्ती जमा हो चुकी है तो लगबग 2 करोड 72 लाक से व्यापार शुरू करने वाली Hext company 218 करोड रुपए की संपत्ती की मालिक है इस समय देश में ऐसे ही एक company है buyer इसने भी 1957 में व्यापार शुरू किया 3 करोड 69 लाक रुपए की initial paid up capital से इसने व्यापार शुरू किया और आज इस company के 544 करोड रुपए की संपत्ती जमा हो चुकी है German Remedies नाम की एक company है 1949 में इस देश में उसने काम शुरू किया 64 लाक रुपए की शुरू आती पुझी से initial paid up capital से और आज इस company के पास लगबग 50 करोड रुपए से जादा की संपत्ती है एक ताजा उधारन है पेपसी कोला का ये company अमरीका से आई है और पेपसी कोला ने 90 के दशक में इस देश में 40 करोड रुपए से व्यापार शुरू किया है 40 करोड रुपए से व्यापार शुरू करने वाली पेपसी कोला का एक साल का मुनाफ़ा पिछले साल का मुनाफ़ा लगबग 240 करोड रुपए का है तो इससे अंदाजा लग सकता है कि ये विदेशी कमपनिया बहुत थोड़ी सी पूंजी लेकर आती है और उससे कई गुना जादा पूंजी ये हमारे देश की लेकर चली जाती है तो वास्तम में पूंजी इन कमपनियों के द्वारा हमारे देश में आ नहीं रही है बलकि इन कमपनियों के द्वारा हमारी पूंजी इस देश के बाहर जा रही है यही काम इस्ट इंडिया कमपनी करती थी मातर 50,000 पॉंट से व्यापार शुरू किया और 60 करोड रुपए की पूंजी 60 करोड की संपत्ती वो एक साल में इस देश से बाहर ले जाती थी औस तन 2500 साल तक उसमें इस देश को लूटा अंदाजा लगाया जा सकता है कि कितने 1000 करोड रुपए की संपत्ती इस्ट इंडिया कंपनी ले गई होगी जो काम इस्ट इंडिया कंपनी करती थी वही काम आज ये विदेशी कंपनिया कर रही नाम मातर की पूंजी लेकर आती है और 1000 करोड रुपए की संपत्ती इस देश के बाहर जा रही ये तो उधारण है कुछ 8-10 कंपनियों के बास्तम में ऐसी इस देश में 4000 से जादा विदेशी कंपनिया है तो अंदाजा लगाया जा सकता है कि कितने 1000 करोल रुपए की पूंजी प्रतिवर्ष इन विदेशी कंपनियों के माद्यम से इस देश के बाहर जा रही है दूसरी बात दूसरे तरक पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब भी विदेशी कंपनियों के बारे मैं ये कहा जाता है कि ये आएंगी तो उच्छे तक्नीकी लेके आएंगी ये आएंगी तो इस देश में क्वालिटी के सामान मिलेंगे ये तर्क बहुत ही गलत है एकदम जूट है कोई भी विदेशी कमपनी इस देश में बहुत उच्छ तक्नीकी लेके आती नहीं बने जीरो टेकनालोजी जहां पर कोई उच्छ तक्नीकी की जरूरत नहीं है ऐसे क्षित्रों में विदेशी कमपनीों ने ज़्यादा व्यापार किया और ये पिछले 50 साल का अनुभव यही कहता हमारे यहां कोई भी विदेशी कमपनी ऐसी टेकनालोजी लेकर नहीं आती जो टेकनालोजी अप्टू डेट हो बने जो टेकनालोजी आज यॉरप में या अमरीका में या दुनिया के तमाम विक्सित देशों में लेटेस्ट मानी जाती हो ऐसी लेटेस्ट टेकनालोजी लेकर कभी कोई विदेशी कमपनी हमारे देश में काम करने नहीं आती कुछ कंपनियों ने मसाले बेचना शुरू कर दिया है, एक विदेशी कंपनी ने तो नमक बेचना शुरू कर दिया अनपूरुना के नाम से, अब यह पूचा जा सकता है कि यह आलू का चिपस, टमाटर की चटनी, आम का अचार, या मसाले, या बोतल में पानी भरके बेचना या चौकलेट बेचना या बिसकुट बेचना या डबल रोटी बेचना या कास्मेटिक्स के आईटम सौंदर प्रसादन के आईटम बेचना ये कौम सी टेकनालोजी है दुनिया भर में ये सारे के सारे सामान शून ने तकनीकी के सामान माने जाते हैं जीरो टेक्टνालोजी के सामानगे जाते हैं. तो जादा विदेशी कंपनिया तो इस देश में इसी शेत्र में आ रही हैं. और विदेशी कंपनिया यह जिए जिए ठरा चैसर चैसे च्छेत्र हैं जहांपर मुनाफ्य की गुन्जाइश बहुत होती. बहुत कम पूंझी से ब कभी कोई भारी या latest technology लेकर इस देश में आती नहीं है उसके कई बार लोगों को ये भी ब्रहम होता कि ये विदेशी कंपनिया आती है तो technology के साथ साथ हमको quality देती है कोई quality नहीं है कई बार तो ये कंपनिया जहर बेचती है quality के नाम पर जैसे उधारन के लिए Pepsi Cola या कोका कोळा नाम की दो government अ आ will अमरीका संपर और ये दोनों अमरीका से आने वाली कंपनिया इस देश में क्या बेच रही इस देश में बोतल में पानी या कोका कोला जैसे बनते हैं, यतने ठंडे पे पदार्थ बनते हैं पैपसी कोला या कोका कोला के, इन सभी ठंडे पे पदार्थों में, sodium benzoate, potassium sorbate, phosphoric acid, citric acid, beautilated hydroxy anisole, beta carotene ऐसे तमाम खतरनाक रासाइनिक पदार्थों का इस्तेमाल किया जाता है और ऐसे तमाम खतरनाक रासाइनिक पदार्थों का इस्तेमाल करके ही पेपसी कोला, कोका कोला जैसे ठंडे पे पदार्थ बनते हैं ये सभी रासाइनिक पदार्थ धी में जहर माने जाते हैं और ये सभी ऐसे रासाइनिक पदार्थ हैं जो कैंसर जैसी गंभीर बिमारियां पैदा करते हैं तो कैंसर जैसी गंभीर बिमारियां पैदा करने वाले सामानों को मिला कर जो पानी बेचा जा रहा है soft drink के नाम पर ठंडे पे के नाम पर वो quality कैसे हो सकता है दूसरी बात शरीर विज्ञान के अनुसार हमेशा ये होता है कि carbon dioxide gas शरीर में से बाहर निकाली जाती है और oxygen gas हम सांस के दुआरा शरीर में अंदर ले जाते हैं लेकिन ये जितने soft drink हैं जितने ठंडे पे पदार्थ हैं ये सब के सब carbon dioxide से बनते हैं इनको तक्नी की भाषा में carbonated water भी कहा जाता है माने carbon dioxide मिले हुए पानी है ये सब के सब शरीर विज्ञान कहता है कि carbon dioxide को शरीर के बाहर निकालना चाहिए oxygen को अंदर ले जाना चाहिए लेकिन जो भी लोग ये ठंडे पे पदार्थ पीते हैं soft drink पीते हैं वो शरीर विज्ञान का उल्टा काम करते हैं माने carbon dioxide वो अंदर ले जाते हैं और ये carbon dioxide ही है जो आपके गले के नीचे उतरते ही आपकी नाक में संसनी पैदा करती है माथे में संसनी पैदा करती है खटी-खटी डखारें आती है अक्सर लोग कहा करते हैं कि soft drink पीते ही गले में संसनी पैदा होती है नाक में संसनी पैदा होती है दिमाग में संसनी पैदा होती है ये क्यों होती ये इसलिए है कि आप कारबन डाय उक्साइट पी रहे आप जहर पी रहे और जब भी शरीर में इस तरह के जहरीले पदार्था आप डालेंगे तो शरीर की अपनी स्वाभविक प्रतिक्रिया होती है और वो स्वावेविक प्रतिक्रिया के तहत ही शरीर मना करता है कि आप इनको मत पीजे लेकिन आप इनको जो है क्वालिटी प्रॉडक्ट मानकर पीते हैं चले जाते हैं तो सच्चा ही तो कुछ उल्टी ही है विदेशी कमपनिया कोई ना तो टेक्नालोजी लेके आती है ना तो कोई क्वालिटी देती है इसी से जुड़ी हुई एक बात और समझने की है कि ये पैपसी कोला या कोका कोला जैसे ठंडे पेपदार्थ जो बाजार में बेचे जाते हैं साथ रुपई के आठ रुपई के ये साथ आठ रुपई की बेची जाने वाली बोतल पैपसी कोला या कोका कोला के कार खाने में जब बनके तयार होती है तो मात्र इस बोतल के बनने पर सतर पैसे का खर्चाता तो सत्तर पैसे में जो पानी बनके तैयार होता है कार्बोनेटेड वाटर या सौफ ड्रिंक वो बाजार में 7 अट रुपय का दिखता है इसका मानिय चाहे इसका मानिय ये है कि बहुत कम कीमत में जो सामान बनता है वो हमारी जेप को काट कर बाजार में बेचा जाता है 70 पैसे में बनने वाला सौफट ड्रिंक अगर 7 रुपए में देखता है तो इसका माने बहुत साफ साफ है कि वो आपकी जेप से लगभग 70 गुना लगभग 100 गुना जादा पैसा निकालते तो इतना पैसा कौन दे रहा है हम दे रहे है और यही पैसा है जो 240 करोड रुपए के रूप में हर साल पैपसी कोला को या कोका कोला जैसी कमपनियों को मिलता है एक और बात इस पैपसी कोला के बारे में बतानी बहुत जरूरी है ये अमरीका से आई है कम्पनी हमारे देश में ठंडे पे के नाम पर व्यापार कर रही है इस कम्पनी ने एक बहुत खतरनाक काम इस देश में शुबू किया है वो खतरनाक काम है, अमरीका से प्लास्टिक का कच्रा लाकर ये पैपसी कोला कमपनी हमारे देश में डालती है, अब तक ये पैपसी कोला कमपनी 10,000 तंसे जादा कच्रा अमरीका से लाकर हमारे देश में डाल चुकी है, जो कच्रा अमरीका में प्रतिबंदित किया जाता है, जो कच्रा यॉरप के देशों में प्रतिबंदित है, जिस कच्रे को वहाँ फिका नहीं जा सकता, जिस कच्रे को वहाँ डाला नहीं जा सकता, उस कच्रे को लाकर पैपसी कोला हमारे देश में डाल रहा है, और हम ये मान कर बैटे हैं कि पैपसी कोला आया है तो इस देश में क क्वालिटी लेकर आया है या पैपसी को लाया है तो इस देश में टेक्नालिजी लेकर आया है ना तो कोई क्वालिटी है ना तो कोई टेक्नालिजी है और सबसे बड़ा दुरुभागी क्या है इस देश का आज़ादी के पचास साल के बाद भारत सरकार ये मानती है तरकारी नाकड़े हैं इस बात के, कि इस देश में लगभग दो लाख गाओं में पीने का पानी नहीं है, हमारी आजादी के पचास साल बीतने के बाद भी इस देश के दो लाख गाओं में हम पीने का पानी नहीं दे पाए हैं, दूसरी तरफ इस देश के गाओं गाओं में पैपसी क पैप्सी कोला हर गाओं में मिलता, पैप्सी कोला हर शहर में मिलता है। कि ये नहीं वह सकता कि जितना पैशा पैप्सी कोला इस डेश देश नहीं है, उतने पैशे میں इस देश के लिए पानी की व्यवस्ता की जा सके। और हिसाब लगा ये तो बिलकुल इस पश्ट है कि अगर 240 करोल रुपए जो पैपसी कोला को हम दे रहे हैं इस देश से उस 240 करोल रुपए को पैपसी कोला को देना बंद कर दिया जाए तो सारे देश के दोलाग गाओं के लिए पीने के पानी की विवत्था की जा सकती है तो एक तरफ देश में पीने का पानी नहीं है दूसरी तरफ पैपसी कोला बिक्रा ये कुछ गंबीर प्रश्ण है जिसको हमको समझना चाहिए सोचना चाहिए कि आखिरकार हम जा किधर रहे और फिर हमको ये तै करना चाहिए इस देश में कि हमको पहले पीने का पानी चाहिए या पैपसी कोला चाहिए और अगर महत्मा गांदी जिनोंने इस देश की आज़ादी के लिए सबसे ज़्यादा काम किया महत्मा गांदी जिनोंने इस देश की आज़ादी का इतना बड़ा सपना देखा उस महत्मा गांदी के सपने के अनुसार तो इस देश में पहले पीने के पानी की जरूरत है पेपसी गोला की इस देश को कोई जरूरत नहीं महत्मा गांदी ने जो फॉर्मूला दिया था जो सूत्र दिया था इस देश में वो सूत्र तो ये है, वो कहा करते थे अक्सर, कि जब भी हम कोई विकास की योजनाएं बनाएं, जब भी हम कोई नीतियां बनाएं, तो उन नीतियों और विकास की योजनाओं को हम कैसे परक हैं, तो उसके परकने के लिए उन्होंने सूत्र दिया था, कि हर उस नीति और विक देश में चलनी चाहिए यह उनका दिया हुआ एक सूत्र है और इस कसोटी पर अगर हम यह कत कर देखते हैं तो पता चलता है कि पैपसी कोला और कोका कोला की तो इस देश को कोई जरूरत नहीं महत्मा गांदी के दिये हुए इस फॉर्मूले के आधार पर तो गाओं-गाओं को पीने का पानी मिलना चाहिए लेकिन गाओं-गाओं में यह पैपसी कोला बिक रहा है और दो सो चालीस करोर रुपए देश के खून पसीने की कमाई का हम विदेशी कमपनी को दे रहे हैं ऐसे ही कुछ विदेशी कमपनिया हैं जो इस देश में मंजन बेचती हैं कॉल गे ञतotes भी Zero Technology के اइटम होते हैं शुनी तकनीकी के आइटम होते हैं इंना भी कोई क्वालिटी होती नहीं है सामन नितर सारे के सारे टूथपेस्ट जो बनते हैं वो डाई केल्शियम फॉसफेट से बनते हैं और डाई केल्शियम फॉसफेट कहां से आता है डाई केल्शियम फॉसफेट मरे हुए जानवरों के हड़ियों में से निकाला जाता है तो मरे हुए जानवरों की हड्डियों में से जो निकाला जाता है डाइकेल्शियम फॉस्पेट उससे कोई टूथपेस्ट बनता है और सवेरी सवेरे उठकर हम अपने अपने मुह से रगड़ते हैं और फिर कहते हैं कि सांस की बद्बू दूर होती है इस से बड़ा भ्रहम तो कोई दूसरा हो नहीं सकता है यह तो बहुत बड़ा भ्रहम है टेक्नॉलजी का भ्रहम है यह बहुत बड़ा भ्रहम है क्वालिटी का भ्रहम है डाई केल्शम फासफेट अगर जानवरों की हड्डियों के चूरे से निकल रहा है तो उसमें कोई टेक्नालोजी होगी ने उसमें कोई क्वालिटी होने वाली ने दूसरा ये जितने टूथपेस्ट होते हैं इन सभी में सिंथेटिक डिटर्जेंट इस्तेमाल किये जाते हैं और सिंथेटिक डिटर्जेंट किसके लिए इस्तेमाल किये जाते हैं जाक पैदा करने के लिए जो synthetic detergent ढाग जाग पैदा करने के लिए shaving cream में इस्तेमाल किया जाता है वो ही synthetic detergent toothpaste में भी इस्तेमाल होता है shaving cream का formula और toothpaste का formula करीब करीब एक है लोगों को बहुत भ्रह्म है कि जितना जादा जाग पैदा होगा उतनी जादा अच्छी quality का toothpaste है तो ये तो ठीक उल्टी बात है जितना जादा जाग पैदा होगा इसका माने उतना ही जादा synthetic detergent उसमें है और synthetic detergent तो शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक होता है तुचा के लिए भी बहुत हानिकारक होता है तो synthetic detergent और उपर से plastic का brush दुनिया के सारे बड़े dentist इस बात को कहते हैं कि plastic के जो brush होते हैं नया नया plastic का brush अगर आप खरीद कर लाएं और उस plastic के brush से आप मंजन करना शुरू करें पेस्ट करना शुरू करें तो तीन चार दिन के बाद उस plastic के brush में तमाम तरह के कीटानों पैदा हो जाते हैं और चाप उसको 50 बार धोईए तो भी वो खतम नहीं होते हैं और हमारे यहां तो एक-एक प्लास्टिक का brush जो है एक-एक साल तक लोग घिसते रहते हैं तो उन में तो जो है पतानी कितने कीटानों पैदा होते हैं और उन कीटानों से भरे हुए प्लास्टिक के brush को रोज सबेरे शबेरे अपने अपने दांतों से रगड़ते हैं जानवरों की हड़ियों के चूरे से निकले हुए डाइकल्शियम फॉस्पेट के बने हुए मंजन को रोज अपने अपने मूँ से लगाते हैं और हम सब इस बेवकूफी में जिन्दा हैं कि हमको बहुत बड़ी और बड़ी भारी quality मिल रही है सच्चा ही एक और भी है कि जिन देशों में सबसे ज़्यादा टूथ पेस्ट इस्तेमाल किये जाते रहे हैं जिन देशों में सबसे ज़्यादा ये प्लांस्टिक के ब्रश इस्तेमाल किये जाते रहे हैं उन्हीं देशों में सबसे ज़्यादा दांतों के मरीज अमरीका में यॉरप में दांतों के मरीजों की संख्या सबसे ज़्यादा तो इन देशों में अगर सबसे ज़ादा दांतों के मरीज है तो ये पेस्ट और टूथ ब्रश के ही कारण है और उन तमाम देशों में अब इस बात की चेतना पैदा हो रही है कि टूथ पेस्ट और टूथ ब्रश का वहिशकार किया जा दुनिया के जितने बड़े अच्छे डेंटिस्ट हैं वो अब ये सलाहा देने लगे हैं कि आप उंगली से मंजन करिए तो दांतों की मालिश होगी मसूलों की मालिश होगी आपके दांत पहले से ज़्यादा अच्छे रहे हैं एक्यू प्रेशर के सिब्धान के अनुसार अगर आप उंगली से मंजन करते हैं तो उंगली के वो सारे बिंदू दबते हैं जो आपके शरीर की बिंद बिंद नाडियों से जुले हुए होते हैं तो बहुत वेग्ञानिक तरीका है उंगली से मनजन करना, लेकिन आज के इस बेवकूफी के बातावरन में बता दिया गया है कि पेस्ट और ब्रश करना ज्यादा बड़ी क्वालिटी है, उंगली से मनजन करना कुछ घटिया क्वालिटी है सच्चाई तो उल्टी है उंगली लेके आती है, टेकनलजी लेके आती है, ये ब्रहम बिलकुल गलत है, ये ब्रहम है, ये सच्चाई नहीं है, लोगों को इस ब्रहम से बाहर आने की जरूरत है, ऐसे ये तीसरा उधारन और दिया जा सकता है, ये सच है, सब जानते हैं कि आगसे 20-25 पहले थक इस देश में कोई चाई नहीं पीता था, कौफी नहीं पीता क्योंकि इस देश की परमपरा हमें इस देश की संस्कृती में चाई और कौफी जैसी चीज हैं तो बहुत रद्दी चीज हैं मानी जाती है लेकिन इं विदेशी और बहुराश्बी कम पनी racism की विग्यापन पदार्थ होता है तो आप जितनी बार चाहे पिएंगे जितनी बार काफी पिएंगे उतनी ही बार आपके शरीर में टैनिन जाएगा उतनी ही बार आपके शरीर में कैफीन जाएगा और ये टैनिन और कैफीन दोनों ही कैंसर पैदा करने वाले पदार्थ हैं अगर जादा मात विदेशी कमपनी इस देश में चाय बनाती रही है चाय इस देश के बागानों में पैदा होती है यहां के मजदूर चाय पैदा करते हैं यहां के किसान चाय पैदा करते हैं विदेशी कमपनिया उस चाय को खरीदती हैं और वो सिर्फ अपने डिब्बे में पैक करके अपने जिब्बे में उसको भरके हमको बेचती हैं और उससे कई गुना ज़्यादा मुनाफ़ा कमाती हैं जिस दाम पर वो चाहे इस देश के किसानों से खरीदती हैं तो ये बहुत बड़ा भ्रम अक्सर इस देश में लोगों के मन में पाया जाता है कि विदेशी कमपनी आती है तो टेक्नालिजी लेके आती है या क्वालिटी लेके आती है एक दो उधारन और दिये जा सकते हैं उधारन के लिए बहुत सारे सौंदर परसाधन के सामान इस देश में बनते हैं और विदेशी कमपनिया उनको बनाती हैं तो सौंदर परसाधन के जितने सामान बनते हैं उन माजार में लाने से पहले तमाम तरह के एक्सपरिमेंट्स किये जाते हैं, टेस्ट किये जाते हैं, तो उन एक्सपरिमेंट्स करने में, टेस्ट करने में, वो प्रयोग करने में लाखों करोणों बेजवान प्राणी, निरी प्राणी मारे जाते हैं, तो लाखों करोणों प्रकृति का नुकसान होता हो वो सामान किसी दूसरे का सौंदर कैसे बढ़ा सकते हैं और एक और बड़ी बात है उसको समझने के कि कभी भी सौंदर प्रसाधन के सामानों को आप इस्तेमाल करके जादा सौंदर हो नहीं सकते हैं भगवान ने आपको जैसा बनाया है ईश्व आपकी तुचा, आपका रंग, आपका चहरा, आपका सब कुछ शरीर का, वैसा का वैसे ही रहने वाला है, उसमें कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है, तो भी हम बार बार इस ब्रहम में क्यों पढ़ते हैं, कि बार बार संदर प्रसादन खरीदते हैं और उनका इस्तेमाल करते फिर एक और बात है, जो समझने चाहिए, थोड़ी गहरी बात है, लेकिन भारती ये संस्कृती से जूड़ी हुई, कि सौंदर जो है, खरीदा नहीं जा सकता, वो तो प्रकती प्रदत होता है, और जो प्रकती प्रदत है, प्रकती के दौरा दिया हुआ है, भगवान के लोगा, बड़ा जूट बोलती है, कि वो गोरे पन की करीम बेचती है, तो फेर न लवली अगर गोरे पन की करीम होती, मैं तो हिंदुस्तान में जितने लोग काले हैं, वो सब के सब गोरे हो गए होते, इस से तो ये माना जाना चाहिए, कि जो भी फेरन लवली लगाएगा वो गुरा हो जाएगा और अगर फेरन लवली लगा के सब गुरे हो जाते तो फिर दुनिया में कोई काला नहीं रहना चाहिए हिंदुस्तान के डक्षन भारत में कोई काला नहीं रहना चाहिए सब्धशनी अफरीका में कोई काला नहीं रहना चाहिए लेकिन सचा ही ये है कि फेरन लवली आप एक नई सौ लगा लीजिए तो भी आपकी तुचा का आपके चेहरे के रंग पर कोई असर नहीं पढ़ने वाला हो सकता है जितनी देर के लिए फेरन लवली लगी है थोड़ी देर के लिए आपकी तुचा का रंग बदल जा लेकिन बाद में तो फिर वैसे ही होने वाला ऐसे तमाम तरह के दूसरे सौंदर प्रसादन हैं जिनका बेवकूफी भरा विग्यापन रोज हम टेलिवीजन पे देखते हैं और चुँकि ये विग्यापन रोज टेलिवीजन पे हम देखते हैं इसी के चलते हम बाजार में जाके उन सामानों को खरीद कर लाते है ना तो उसमें कोई क्वालिटी होती है ना तो कोई उसमें टेक्नालोजी होती है बस होता है विग्यापन और विग्यापन के मारफत ये कमपनिया अपने तमाम तरह के सामान बेच लेती हैं ऐसे ही उधारन दिया जा सकता है साबुन बेचने वाली कमपनियों का तमाम तरह के साबून इस देश में बिखते हैं एक साबून बिखता है जो तंदरुस्ती की रक्षा करने वाला है लाइफ तो है इस देश में कहा जाता है कि लक्स जो है फिल्मी सितारों का सौनबरे साबून है इस देश में और तमाम ऐसे साबून बनते हैं तुचाइए तो ये है, कि ये फिल्मी सितारे साबूनों से बहुत कम नहाया करते हैं, ये तो कुछ प्राकरतिक तरीकों से ही, चंदन के पाॉडर से, या हल्डी के पाॉडर से, या उग्टन बनाकर, या एते तमाम सामान इस्तमाल करके, उन सबसे नहाते हैं। जधा फिल्म नाम का तक तो होता है, वो तो कमी होता जाता है, जादा जितना जादा साबून लगाएंगे, उतना जादा तो वो खतमी होता जाता है, इसलिए तो चाकी खरादी तो उसमें है ही, और इस देश में तो हजारों साल तक बिना साबून के भी लोग रहते थे, और जब वो करता का तो भ्रह्म पैदा कर रही है कोई भी विदेशी कंपणी अपने किसी भी सुंदर प्रसादन के माद्यम से किसी को सुंदर बनाने का दावा करती है तो वो बहुत बड़ा जूट है और इन सब जूट के खिलाफ तो इस देश में लोगों को आवाज उठानी ही चाहिए जो लोग इस जूट के नाम पर लुट रहे हैं अपनी जेब कटवा रहे हैं अपना पैसा दे रहे हैं उनको इस बारे में गंभीरता से सोचना चाहिए उच्छ तकनीकी और क्वालिटी के नाम पर इन कंपनियों के पास कुछ नहीं है सिवाए विज्यापन बाजी के शुद रूप से इन कंपनियों के विज्यापन बिखते हैं इस देश में ब्रांड नेम बिखता है और उस ब्रांड नेम को इस्थापित किया जाता है विज् विग्यापन हम दिन में कम से कम दस बार सुनते हैं, दस बार देखते हैं, दस बार पढ़ते हैं, तो हमारे दिमाग में वो बैठ जाता है, और बच्पन से तीन साल का, दो साल का, एक साल का बच्चा टेलिवीजन पर वो ही सुनता है, बड़ा होता है, वो इसे विग्यापन देख सरसुन कर तो उसको भी वो संग आम coverage हो जाते है तो चुरकि विग्यापन के नाम आदनी दिमार में बैठ जाते हैं। तो इसलिए उन विग्यापनों के नाम के बैठ जाने के दंपर ही ये कंपनेया अपना सामन بेच इती है। एक सच है, वो सच ऐसा है कि अगर किसी बात को चाहे वो जूट ही क्यों न हो, बार बार कहा जाए, लगातार कहा जाए, कई बार कहा जाए, तो कुछ दिन के बाद, कुछ समय के बाद लगने लगता है कि यही सच है, ऐसा ही होता है, यह विदेशी कमपनिया विज्यापनों के माद्धिम से बहुत बड़ा जूट बोलती हैं बार बार बोलती हैं लगातार बोलती हैं और उस जूट को सुनते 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 चोटे चोटे बच्चे से लेकर बढ़ों तक के दिमाग में यही बैठ जाता है कि शायद यही सच है हालां कि वो सच नहीं होता वो जू हम अपनी जेब कटवाते हैं और और देश के 1000昨न रुपए की समत्ती देश के बाहर इन विदेशी कमपनियों का सामान खरीट कर भीजवाते हैं बारस सरकार को एक बार क्रायोजनिक इंजन बनाने की टेक्नालोजी की जरूरत पड़ी, अमरीका की तमाम कमपनियों से उसके समझोते करने की कोशिश की गई, अमरीका ने साफ साफ मना कर दिया कि वो क्रायजनिक इंजन की कोई टेक्नोलजी भारत सरकार को नहीं देगा भारत सरकार मिराशा में आकर फिर सोवियसंग के पास गई और सोवियसंग की एक एजन्सी है गलॉब कास्मोस उसके साथ भारत सरकार का समझोता हुआ Cryogenic Engine की टेक्नोलोजी रूस से मिलने का तैयारी और वाएदा किया रूस की सरकार ने, और वो टेक्नोलोजी के साथ-थाथ उन्होंने बहुत सस्ते में इंजन देने का हम से समझाता किया लेकिन जैसे ही ए टेक्नोलिजी रूस से मिलने की तैयारी शुरू हुई और रूस से वो टेक्नालोजी हमको मिलने वाली है तो अमरीका की सरकार ने उसमें अरंगा लगाना शुरू कर दिया ठीक इसी तरह से सुपरकम्प्यूटर के बारे में कहा जा सकता है अमरीका की सरकार ने और अमरीका की किसी भी कंपोनी ने हमको सुपरकंप्यूटर नहीं दिया और हिंदुस्तान के वैग्यानिकों ने राद दिन महनत करके इस देश में सुपरकंप्यूटर तयार किया इस देश के वैग्जानिक टेक्नालोजी पैदा करने में जो सचमे टेक्नालोजी है वहाँ पर लगे हुए हैं क्योंकि वास्तविक टेक्नालोजी कभी कोई विदेशी कमपनी देती नहीं है और कभी कोई देश दूसरे देश को अपनी कोई लेटस टेक्नालोजी देता नहीं इसलिए इस ब्रहम से हमको बाहर निकलाना चाहिए कि विदेशी कमपनिया हमको टेक्नालोजी देती है या क्वालिटी देती है आज हम फिर से विदेशी कमपनियों की गुलामी में फंस रहे हैं पहले तो एक इस्ट इंडिया कमपनी की गुलामी थी लेकिन आज चार हजार से भी जादा विदेशी कम्पनियों की गुलामी है अंग्रेजों के जमाने में तो हम मातरशारी रिक रूप से ही गुलाम थे लेकिन आज हम मानसिक गुलामी में फंसते जा रहे हैं आज की इस नई गुलामी से बाहर निकलना ही होगा इस नई गुलामी से बाहर निकलने का एक ही रास्ता है स्वदेशी इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता है भी नहीं इस्ट इंडिया कंपनी की गुलामी से बाहर देश को निकालने के लिए सन 1905 में स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था इस आंदोलन को अंग्रेजों द्वारा किये गए बंगाल के विभाजन के विरोध में शुरू किया गया था इस स्वदेशी आंदोलन की पेरणा से गाओं गाओं और शहर शहर में विदेशी कपड़ों की होली जलाई जाती थी लोग अंग्रेजी कमपनियों के बने हुए माल का वहिशकार करते थे ये स्वदेशी आंदोलन देश के लोगों की चेतना में इतना गहरा उतर गया था कि महिलाएं, बच्चे, युवा विद्यार थी सब इस आंदोलन में कूद पड़े जिन दुकानों पर विद्यशी सामान बिकता था उन दुकानों पर महिलाएं तथा बच्चे सत्याग्रह करते थे नौजवान उन दुकानों के सामने खड़े होते थे उन दुकानों पर जो भी विद्यशी कमपनी का अंग्रेजी सामान खरीद दे चाता था उसको आग्रह पूरवक मना करते थे इसके बावजूद अगर वो व्यक्ति सामान खरीद लेता था तो सत्याग्रही नौजवान उस व्यक्ति से सामान को दुबारा खरीद कर उसकी होली जला देते थे इतने गहरे आग्रह के साथ ये स्वदेशी आंदोलन देश में शुरू हुआ था स्वदेशी का आग्रह इतना तीवर था कि लोगों ने चीनी खाना बंद कर दिया क्योंकि इंग्लेंड से बनकर चीनी आती थी उस समय में बंगाल के बहुत से मिठाई बनाने वालों ने चीनी से मिठाई बनाना बंद कर दिया था हजामत बनाने वाले नाईयों ने अंग्रेजी ब्लेड से हजामत बनाना बंद कर दिया क्योंकि उस समय के सारे के सारे ब्लेड इंग्लेंड से आते थे पंडित और पुरोहित ऐसे विवाह करने से इंकार कर देते थे जिन विवाहों में वर और वदू विदेशी कपड़े पहने होते थे बहुत सारे घरों में तो ऐसे नमका भी बहिशकार किया गया जो इंग्लेंड से बन कर भारत में बिखने के लिए आता था इस स्वदेशी आंदोलन ने सारे देश में लोगों को आंदोलित किया इसी आंदोलन की सफलता के रूप में सन 1911 में अंग्रेजों को बंगाल का विभाजन वापस लेना पड़ा इस स्वदेशी आंदोलन की नीप पर ही भारत के स्वादीनता संग्राम के तमाम आंदोलन चले दूसरा ऐसा ही एक उधारन जापान का दिया जा सकता है दूसरे विश्युद में अमरीका ने दो परमानू बम गिरा कर हिरोशिमा और नाका साकी को तहस महस कर दिया दूसरे विश्युद में शामिल होने पर जापान की अर्थवेवस्था भी बुरी तरह से बरबाद हो गई जापान दुनिया का सबसे अधिक करज़दार देश बन गया इन हालातों से जापान को बाहर निकालने के लिए सुदेशी की भावना का जापानी लोगों में प्रचार किया गया सुदेशी भावना का अंदोलन चलाने वाले जापानी लोगों में टाबुची नाम के व्यक्ती ने काफी महतवपूर भूमे का निभाई 1765 के बाद से जापान की तस्वीर बदलने लगी जो जापान दुनिया का सबसे ज़्यादा करजदार देश हो गया था वही जापान फिर स्वावलंबी और स्वाववानी देश बनकर खड़ा होने लगा और आज का जो जापान हमारे सामने है वह वहां के स्वदेशी आंदोलन की सफलता का ही प्रमान है जापानी जनता आज भी विदेशी कमपनियों के सामनों का बहिशकार करती है जापान के पास कोई बहुत बड़ी मात्रा में प्राकरतिक संपदा नहीं है लेकिन जापानी लोगों में जो राष्ट्र निस्ठा है देश भक्ती है आत्म गौरव है उसी के चलते आज जापान ऐसा बना है रूस में भी आज स्वदेशी आंदोलन चलाया जा रहा है रूस के तो राष्ट्र पती अपनी सरकार के साथ विलकर इस आंदोलन को चला रहे है रूस के अर्थव्यवस्था को पिछले पांसात वर्षों में बहुराष्वी कमपनियों ने बहुत बुरी तरह से बरबाद कर दिया है पूर्व के सोवियत संग के एक राष्ट्र पती मिखाईल गौरवा चोग ने ग्लोबलाइजेशन और उदारी करण की नूटियों के तहट नब्वे के दशक में सोवियत संग की अर्थव्यवस्था को बहुराष्वी कमपनियों के हवाले कर दिया उसी का परिणाम है कि एक समय का शक्तिमान राष्ट आज बदहाल देश बन गया है आज के रूस को इस बरबादी से बाहर निकालने के लिए रूसी राष्टपती बोरिस यलसिन ने स्वदेशी आंदोलन शुरू किया है अमरीका में भी अठारवी शताबदी के शुरूआत में स्वदेशी आंदोलन चला इतिहासकार फॉकनर ने अमरीका के स्वदेशी आंदोलन के बारे में लिखा है कि अंग्रेजों से अंग्रीकियों की लड़ाई शुरू होने के पहले अमरीकी लोगों ने अंग्रेजी माल का बहिशकार शुरू किया अमरीका में इंग्लेंड का बनाया हुआ उनी और सूती कपड़ा बहुत बड़ी मात्रा में विखता था इस अंग्रेजी कपड़ों का अमरीका के लोगों ने बहिशकार किया बड़ी संख्या में अमरीका के लोगों ने संकल्प लिया कि वे भेड़ों का मास नहीं खाएंगे जो कसाई भेड़ों का मास बेचेंगे उनसे मास नहीं खरीदेंगे जिससे कि अमरीका में उनी कपड़ों को बनाने के लिए भेड़ों को बचाया जा सके अमरीका के घरेलू वेवसाय में लगी हुई महिलाओं ने कपड़े बनाने का काम शुरू किया अमरीका के धनी से धनी लोग घर का बनाया हुआ कपड़ा पहनने लगे अमरीकी लोगों ने मोटा खदर पहनना शुरू किया और अंग्रेजी कपड़ों का भहिशकार किया इसी स्वदेशी आंदोलन को अमरीकियों ने बाद में हतियारबंद लड़ाई के साथ जोड़ दिया अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध में अमरीकी जनता की विजय हुई और उसके बाद अमरीका आज जो कुछ भी है वे हम सामने हैं इन उधारणों से इस पश्ट है कि जब भी कोई राष्ट गंभीर आर्थिक राजनेतिक या सांस्कृतिक संकट में फंस जाता है तो देश की जनता को उसमें से बाहर निकलने के लिए स्वदेशी के ही रास्ते पर चलना पड़ता है 1905 में भारत के लोगों के अभिक्रम से जो स्वदेशी आंदोलन शुरू हुआ था उसे आज फिर से करना होगा इसके लिए विदेशी बहुराष्ट्वी कंपनियों के सामनों का बहिशकार करना होगा और संकल्प लेना होगा कि हम अपने जीवन में अधिक से अधिक स्वदेशी सामनों का ही उप्योग करें इस राश्ट्व के नए निर्माण के लिए अपनी संस्कृति और अपनी भाशाओं पर गर्व करना होगा अपने मूल और अपनी धरोहरों का सम्मान करें स्वदेशी पर आजहरिजीवन शेली विकसित करें अपने महले, अपने गाओं, अपने शहरों में स्वदेशी विचारधारा का अधिक से अधिक प्रचार करें और विदेशी कमपनियों के सामानों का बहिशकार करने के लिए लोगों को प्रेरित करें बहिशकार वे डाइनामाइट है जो बड़े से बड़े गुलामी के पहाड़ों को तोड़ देता है आजादी बचाओ आंदोलन पिछले आठ वर्षों से विदेशी बहुराश्वी कमपनियों के बहिशकार की मुहिम चला रहा है आजादी बचाओ आंदोलन देश में नई आजादी लाने के लिए प्रतिबद है